सब्सक्राइब वाइस वर्डप्रेस कुरू हेलो फ्रेंड्स माइसलफ अने शर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल वाइस वर्डप्रेस कुरू पे आपको स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे what are the do follow and no follow links in SEO ठीक है दोस्तों तो SEO के अंदर do follow और no follow links क्या होते हैं इसके बारे में हम समझेंगे थोड़ा सा detail में और with example की do follow और no follow links क्या होते हैं और आखिर में हम बात करेंगे की do follow और no follow links के क्या benefits है ठीक है in SEO ठीक है तो आएए चलते हैं कि यह जानते हैं कि do follow और no follow क्या होते हैं example के साथ और इसमें क्या difference है ठीक है और इसके क्या benefits है तो दोस्तों do follow links क्या होते हैं ठीक है nofollow बनाया चाता है तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि dofollow links जो है वो किस तरह से मतब जो है example के साथ की किस तरह से हम जान सकते हैं कि हमारा जो link है वो dofollow है ठीक है और किन ही dofollow links कहते है दोस्तों यहाँ पर एक dofollow link का example है जैसे कि मालीजी आपको पता है कि यह जो tag है या इस तरह से मतब जो है एक hyperlink create किया जाता है ठीक है अगर पता नहीं है तो यह वाला code जो है use होता है जैसे suppose यहां पर मतब जो आपकिया एक इसम का anchor text है ठीक है तो वो तो आ गया google ठीक है और इसके अलावा जो है यहां पर जो है इस website को मतब जो है hyperlink दिया गया है google anchor के साथ google word के as a anchor use किया गया है और यहां पर google.com को link दिया गया है ठीक है यह HTML tag है जिसके थूँ hyperlink create किया जाता है तो hyperlink के लिए जो है यही code इस्तिमाल होता है तो यहां पर आपका anchor होता है और यहां पर आपका जो है यहां पर उस website का address होता है जिसको link back किया जाता है तो दोस्तों यह जो है यह एक मतब जो है do follow link है क्योंकि मतब जैसे कि मैंने आपको बतायागी सभी links जो है basically do follow होते हैं do follow links जो है आपके लिए जो है मतब आपकी website के लिए अच्छे होते हैं और अगर आप google में अपनी website को rank करवा मतब index करवाना चाहते हैं उसके बाद ranking हासिल करना चाहते हैं तो आपके लिए do follow links beneficial है और do follow links आपको लेने चाहिए और जाद जाद आपके जो links है और do follow होने चाहिए तो do follow या no follow links को आप कैसे जानेंगे तो उसके लिए आपको example दिया है कि do follow link जो होता है वो इस तरह से होता है इसमें मतब इस तरह से उसको लीखा जाता है तो अगर वो इस तरीके से link back किया गया है तो वो do follow है ठीक है और otherwise इसमें एक attribute का use किया जाता है जिससे वो no follow हो जाता है और no follow होने पर उसे google search engine जो है उसको follow नहीं करता है उसे link नहीं मानता है ठीक है तो do follow के लिए ये code use होता है अगर जहां से भी आप link back कर रहे हैं अपने लिए link back कर रहे हैं मतब जैसे आपके लिए आपको को link back कर रहा है तो वहां आप देख सकते हैं और यदि आप किसी को link back कर रहे हैं तो यदि आप इस तरह से link दे रहे हैं क्योंकि ये basic structure है एक backlink करने का या मतब जो भी code है ठीक है hyperlink देने का तो अगर आप किसी को link दे रहे हैं या कोई आपको link दे रहा है इस तरीके से तो without nofollow attribute तो ये dofollow link होगा उसके लिए या आपके लिए और dofollow link किसी भी website या blog के लिए best होते हैं अगर वो अच्छी website से है तो ने चुलिए कि आपकी website ranking improve कर सकता है और google उसको follow करता है यदि nofollow है तो google उसको follow नहीं करता है तो मैंने example दे दिया कि dofollow link को पहचाने के लिए हम इस code से इसको समझ लगते हैं बागी थोड़ा सा एक और example देना चाहूंगा इसके उपर आप इसको ज्यादा समझ सकें जैसे कि suppose यह मेरा एक blog है ठीक है दोसो और इसको यह कोई other website है जिसने इसको link back किया है यानि कि यह मेरा inborn link है और अब मुझे यह जानना है कि यह dofollow है यह nofollow है क्योंकि अगर यह nofollow होगा तो SCU में यह मेरी कोई मदद नहीं करेगा बट यहां से कोई human जो है इस link को follow करते हो मेरी website पर पहुंच सकता है लेकिन search engine इसको जो है follow नहीं करेगा ठीक है तो यह मेरा लिए ज़रूरी है कि यह dofollow होना चाहिए ताकि मुझे SCU में इसका benefit मिल सके और कोई human भी इस link को follow करते हो मेरी website पर पहुंच सके तो इसके दोनो benefits होंगे ठीक है जबकि nofollow का कोई मतब benefit सिर्फ यह होगा कि वहां से कोई human being जो है link follow करके मुझे तक बहुंच सकता है लेकिन यानि कि मेरे blog तक बहुंच सकता है लेकिन जो है Google SEO में इसका कोई benefit नहीं होगा जैसे कि मैंना कोई यह other website है हमने जानना है कि यह do follow है यह नहीं तो इसके लिए हम क्या करेंगे उस website यह उस page पर जाएंगे जहां पर hyperlink हमारा लगा हुआ है और इस page पर click करेंगे खली click करेंगे और Ctrl U दबाएंगे ठीक है और Ctrl U दबाने से इस command को हम अपने keyboard से प्रेस करेंगे तो हमारे पास यह coding वाला section आ जाएगा और यहां पर हम Ctrl F दबाएंगे और push search करेंगे जो हमने जो हमारा domain है जो की hyperlink किया गया है तो इस तरह से जैसे हमने Ctrl U दबाया इस page पर जाके वहां पर खली click किया और Ctrl U दबाया फिर code section आ गया फिर Ctrl F दबाया और यहां पर उस word को डाला यानि अपने URL को डाला और जैसे ही डाला तो यहां पर यह hyperlink यहां पर आ गया तो हम अब यहां इसको देख सकते हैं ठीक है तो यहां पर जो है इस पूरे code को आप देखिए ठीक है जैसे कि मैंने बदाया hyperlink का code जो है वो same ही होता है सब जगा ठीक है जैसे कि यह है ठीक है तो यहां पर यह website का address है और यहां पर यह anchor use हुआ है अब यहां पर जो है यह blank है blank means की दूसरे page पर आपको ले जाएगा यह ठीक है तो इसका कुछ नहीं है अब जैसे R.E.L. है यहां पर nofollow नहीं होना चाहिए अगर यहां पर nofollow attribute है तो यह nofollow links है यानि कि human इसको follow कर सकते हैं इसके जरीया आप ब्लॉक तक पहुंच सकते हैं लेकिन लेकिन Google SEO में इसका आपको कोई benefit नहीं होगा क्योंकि Google इसको follow नहीं करेगा जब इसमें nofollow attribute लगा होगा तो यहां पर मतब इस तरह का कोई nofollow attribute नहीं लगा है ठीक है तो इसलिए यह dofollow link है क्योंकि जिसने भी आपको दिया है तो क्या वो dofollow link है या nofollow link है अगर आपको यह जानना है ठीक है और अगर आपने खुद देना है तो तो आपको पता ही है लेकिन किसी और ने आपको link दिया यह dofollow है यह nofollow है इसको जानने के लिए आप यहां से देख सकते हैं यहां पर r e l जो है equal to जो भी यह मतलब inverted commas में है तो यहां पर nofollow नहीं होना चाहिए तो इस बात का आप देख सकते हैं अगर nofollow नहीं तो यह dofollow link है यह मालीज़े यह attribute ही नहीं है यहां पर थीक है यह attribute है लेकिनिया आपर nofollow है लिखा हुआ है तो it means हिए dofollow link नहीं है और अगर ये चीज यहाँ पर नहीं है ठीक है attribute आरियल डीक नहीं है या फिर यहाँ पर no follow की जग़ा कुछ और है तो ये do follow link है आपके लिए ठीक है इस तरह से आप जान सकते है कि do follow link कौन सा है ठीक है आपको जो दिया गया link है क्या वो do follow है अगर आपने किसी को लिंक दिया है तो क्या वो डू-फॉलो है तो इस तरह से आप डू-फॉलो लिंक की पहचान कर सकते हैं इस वीडियो में यही बता रहा हूँ कि पहली बार डू-फॉलो लिंक क्या है और डू-फॉलो लिंक को जो है कैसे आप पहचान सकते हैं या कैसे दे सकते हैं तो यह आपको समझ आ गए इसमें काफी explanation के साथ मैं आपको बता रहा हूँ अब चलते हैं no follow links क्या होते हैं और किस तरह से यह मतलब जो पहचान कर सकते हैं की तो दोस्तों no follow links के बारे में जानते हैं no follow links क्या होते हैं ठीक है do follow links के बारे में तो आपने जाना ही कि जैसे की माली के बेसिकरी सभी links जो हते हैं do follow होते हैं और human और SEO benefits के लिए जो है वो best हैं लेकिन no follow links जो हते हैं human के लिए human को आपके human कोई भी है वो उस पर click करके आपकी website गवीच कर सकता है लेकिन Google उसको follow नहीं करता है इसलिए उसमें no follow attribute लगा होता है या लगा दिया जाता है जिससे की Google उसको follow ना कर सके और आपको SEO benefits ना मिल सके ऐसा दो-तिन कारणों से किया जा सकता है जैसे की किसी को अगर कोई वेक्ती link back करता है लेकिन उसको SEO benefit नहीं देना चाता है इसलिए या फिर वो अपने outbound links को ज्यादा show नहीं करना चाहता है गोगल उस link को follow करेगा तो उससे link बानेगा और यह मानेगा कि आपके website से बहुत सारे do follow links बहुत सारी websites के लिए जा रहे हैं तो कई वार वो उसको link form मान लेता है तो इस तरह से मतलब जो है अपने उसको safety के लिए भी no follow attributes जो है अपने back link में जो है add कर देते हैं लोग ठीक है तो सबसे वड़ी बात है कि no follow को Google follow नहीं करता है SEO benefits नहीं मिलते हैं आपको और लोग कहीं बार मतलब इसमें attribute लगा के इसको no follow बना सकते हैं तो असल में जो link होता है वो basically do follow ही होता है लेकिन उसको no follow बनाया जाता है ताकि search engine उसको follow ना करे ठीक है और उससे SEO benefits नहीं मिलते हैं अगर कोई उस page पे अगर लोग आते हैं और आपके link पे क्लिक करते हैं तो आप तक जो भी है human person जो भी है उस पे क्लिक करके आप तक reach कर सकता है और आपकी website पर traffic भी आ सकता है और इसे read भी कर सकता है तो कैसे बना सकते हैं या इसकी पहचान क्या है या थोड़ा मैं आगे आपको बता रहा हूं लेकिन nofollow links जो है उनको google follow नहीं करता है और किसी को SEO benefit ना देना हो तो आप उसको nofollow कर सकते हैं या कोई व्यक्ति उसको nofollow कर देता है ठीक है तो आएए समझते हैं example के साथ कि कि मतलब nofollow link के लिए code में क्या चोटा सा जोवी change है या attribute है वो कैसे लगाया जाएगा और nofollow link की पहचान कैसे की जाएगी ठीक है कि यह nofollow link है या dofollow link है आपने किसी को दिया या किसी तो आप देख रहे हैं कि यहां पर भी same anchor text है और same website है ठीक है same code है लगबग ठीक है जो कि मतलब hyperlink करने के लिए कहीं से भी use किया जाता है ठीक है universally use किया जाता है ठीक है तो hyperlink के लिए जो मतलब code है वो यही है ठीक है इसमें anchor और url जो है same है मतलब same code है पराने के तरह लेकिन इसमें थोड़ा सा difference क्या है यहां पर यहां पर एक attribute लगा दिया गया है मतलब basically जो भी hyperlink होता है उसका जो code होता है वो dofollow यह होता है लेकिन उसको nofollow बनाया जाता है तो यहां पर आप यह attribute nofollow का जो attribute है उसको add करके उस link को nofollow बना सकते हैं अगर आप माली जे किसी को link back गर रहे हैं और उसको आप SEO benefits नहीं देना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि Google इस link को follow ना करे ठीक है और आपके outbound links भी जादा मतलब highlight ना हो तो naturally उसको आप nofollow कर सकते हैं ठीक है इससे उस बिक्ति को जो है SEO benefits नहीं मिलेंगे लेकिन कोई भी human जो है उस link को follow करके उस blog ये website पर या उस link पर जा सकता है ठीक है जैसे कि मना होता है SEO benefits नहीं मिलेंगे लेकिन दोनों ही चीज़े आपको मिलेंगे तो इस तरह से आप किसी link को जो है nofollow बना सकते हैं अगर आप किसी को दे रहे हैं आपको लगता है किसे dofollow नहीं रखना चाहिए उसको SEO benefits नहीं देना है या फिर उसे मतब आप अपने मतब नहीं चाहते कि Google follow करे कि बहुत सारे links आपके उसके लिए भी आप मतब जो है इस चीज़ को check कर सकते हैं कि उस code में जो है यहां पर जो है nofollow लगाया गया है अगर nofollow लगाया गया है तो it means क्यों nofollow link है अगर यह ariel जो attribute है और nofollow का use नहीं किया गया है तो फिर वो dofollow link है तो थोड़ा सा example के साथ भी समझे लेते हैं दोस्तों जैसे कि यह मेरे एक blog है और यह इस blog का specific page है internal page है और यहां से मैंने एक backlink जो है किसी other website को दिया गया है तो मतब यहां पर हम जो example दे रहा हूँ आपको दे रहा हूँ कि nofollow links को पहचानने का example मैं यह किसी ने आपको लिक दिया है या आपने किसी को link दिया है वो dofollow है यह nofollow है यह जानना जान कैसे सकते हैं तो इसका एक्ज disruptive दे रहा हूँ यह अपर तो जैसे कि मालो यह मेरा ब्लॉग है और यहां से मैंने किसी वापसाइड को बैक लिंग किया हूआ है, तो यह नो-follow है, चाहे आपने जानना है, या मदब उस वक्ती ने जानना हो तो कैसे जानेगा कि ये no follow link है या do follow link है तो इसके लिए भी आपको वही है कि जो भी page है उसके उपर click करना है और उसके बाद जो है control u दवाना है अपने keyword से shortcut और उसके बाद control f करना है और यहाँ पर जो है आपको जिसको आपने link दिया है उस website का URL या जो भी है वो आपको डालना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आ चुका है ठीक है यहाँ से शुरू होता है ठीक है code और आगे तक यह जा रहा है ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर यह खतम हो गया तो जैसके मैं आपको जगाए बेसिकली जो hyperlink का code है वो same ही होता है सबके लिए universal है और सभी चीज़ें same ही होती है अब जैसे महां लिजे कि यह इसका anchor text हो गया ठीक है और यह इसका URL काफी लमबा है ठीक है और उसी तरीके से इसको लिखा गया लेकिन इसमें जो चेंज है जैसे लास्ट टाइम में जो था वो यहां पे REL equal to inverted commas में no follow नहीं था कुछ और था ठीक है या फिर यह attribute नहीं था तो वो do follow हुआ लेकिन जब यह attribute यहां पे लग गया REL equal to inverted commas में no follow लिख के यह attribute है अगर यह attribute आपने add कर दिया जैसे मैंने add कर दिया है तो यह no follow link बन चुका है ठीक है इसी तरह से अगर किसी और website पे मतलब जो है आपका जो है मतलब link लगा हुआ है और वहां पर REL equal to no follow है तो admins आप समझ लिए कि वो link जो है do follow नहीं है वो no follow link है तो इससे आप समझ सकते हैं ठीक है मैंने अपनी website पे बताया लेकिन अगर यही link किसी और website पे आपकी site को backlink करता है और वहां पर REL equal to no follow है इस तरह से लिखा हुआ है तो यह no follow link गिना जाएगा जिसे search engine follow नहीं करता है और ICO benefits आपको नहीं मिलते हैं और लेकिन फिर भी human traffic आपको divert हो सकता है वहां से तो no follow link को पहचानने के लिए आप इस तरीके से इसकी पहचान कर सकते हैं ठीक है दोस्तों example के साथ आपको बताया तो I hope कि आप समझ गए अच्छे तरीके से कि no follow क्या होता है तो दोस्तों मैंने काफी अच्छे तरीके से और बहुत यह explanation साथ आपको बताया है कि do follow or no follow links क्या होते हैं उनमें क्या difference होता है कैसे उनकी पहचान की जा सकती है और लगवग benefits के बारे में भी बात की है मैंने वहां पे लेकिन अभी थोड़ा सा इसके ऊपर थोड़ा सा benefit के ऊपर मैं आपको बता देता हूँ कि what is the benefits of do follow and no follow links in SEO तो दोस्तों do follow or no follow links के क्या benefit है इसके बारे में थोड़ा सा discussion हो चुका है देकिन फिर भी मैं थोड़ा detail में आपको बताना चाहूँ कि do follow links जो होते हैं simply आप इस तरीके से समझे कि do follow links जो होते हैं उनको उनसे दोनों तरह का traffic जो है divert हो सकता है Google भी और human traffic भी क्योंकि जो link आपके link को follow करते हैं ने चलिए कि human जो भी आपके link को follow करेगा और आपकी website पर आएगा तो human traffic भी आपको मिल गया और इस जो Google search इंजने especially वो भी उस link को follow करेगा तो इसको link बाने का अगर वो अच्छी quality website से तो आपकी website को मतब जो है rank करवाने में मदद करेगा और अच्छे से अच्छे link आपके site अच्छी rank करेगी ठीक है inbound links अगर आपके अच्छे से अच्छे है और do follow है उपर से तो अच्छी वहां पर rank होगी और आपको SEO benefits भी मिलें तो do follow links जो है वो आपके लिए हर तरह से जो है beneficial है लेकिन no follow links की बात करें तो उसमें human traffic तो आपको मिल जाएगा क्योंकि जो link को follow करके आप तक रीच करेगा वो तो आजाएगा लेकिन google search engine जो है वो आपको जो है मतब आपके link को follow नहीं करेगा उसे आपको inbound link नहीं मानेगा और आपकी ranking के लिए अगर आप backlink बना रहे हैं मतलब आपकी ranking हासिल करने के लिए तो no follow link से आपको जो है मतलब SEO benefit नहीं मिलेगा और से ranking में कोई help नहीं मिलेगा लेकिन human traffic आपको divert होता रहेगा और no follow links ये नहीं कहूंगा कि सारे no follow links बेकार है no follow links भी best हैं आपके लिए do follow भ की दिश्टी से आज सब दिश्टी कोंड से देखें अगर तो do follow जो है वो आपके लिए सबसे best strategy आपके जातर links जो है या maximum क्या मतलब अगर हर link आपका do follow है आपका involved link तो आपके लिए जादा beneficial है SEO की दिश्टी से भी और human traffic की दिश्टी से भी मतलब हर तरह से do follow link आपके लि बुड़ा नहीं कहेंगे उसमें भी बिसक का SEO benefits नहीं मिल रहे हैं लेकिन फिर भी आपको traffic divert हो सकता है और इसके अलावा मतलब जो हमारे especially अगर मैं बात करूं तो social media की जो links होते हैं वो जातर no follow होते हैं जैसे facebook, twitter या मतलब google plus के links तो maximum जो social links है जो अगर आप check करेंगे उनको मतलब उनके codes को देखेंगे कि जो hyperlink किया गया है तो उसमें जातर no follow attributes होता ही है और वो जातर no follow होते हैं लेकिन ऐसा नहीं कहेंगे कि उनका benefit नहीं है क्योंकि वो भी आपको जो है मतलब जो है benefits देते हैं ऐसा नहीं है कि google उसको मतलब मानता नहीं है लेकिन do follow को google especially follow करता है लेकिन social links जो है आपके बले वो no follow है उनको भी आपको जो है benefit मिलता है उसे google है में देता है social signal के तौर पे उसको जो है count करता है लेकिन अगर no follow links कोई other blog से हैं website से हैं तो आपको सिर्फ human traffic ही divert हो पाएगा उसे कई benefit मिल बाएगा SEO benefits नहीं मिलेंगे लेकिन overall अगर हम कहें तो do follow और no follow links दोन ही आपके लिए beneficial है ऐसा कुछ नहीं है लेकिन ज़्यादा beneficial जो है वो do follow है तो कोशिश करें कि आपके ज़्यादा ज़्यादा link जो है वो अच्छी quality website से हो और मतब और do follow हो तो ज़्यादा मतब आपके लिए better है हर तरह से ठीक है तो इस तरह से ना no follow links और ना ही do follow links आपके लिए किसी भी तरह से हानिकारक नहीं है लेकिन अगर आप SEO benefits लेना चाहते हैं और ज़्यादा ज़्यादा benefit लेना चाहते हैं तो आपके ज़्यादा ज़्यादा link जो है do follow ही होने चाहिए या maximum या 100% आप do follow ही कोशिश कीजिए बट कुछ links no follow होते ही हैं जैसे कि social media के links या कहीं website हैं जो की जातर आपको कहीं बार do follow link प्रवाइड नहीं करती तो आप no follow links भी बना सकते हैं तो इसमें कोई नुकसान नहीं है कि आपका link do follow है या no follow है आपको benefit तो देगा ही लेकिन do follow ज्यादा best है ठीक है तो उससे आपको ह links ज्यादा ज्यादा ले और SEO में इसका आपको काफी benefit मिलेगा और अगर अच्छी quality website से तो आपकी site बहुत ज्यादा या blog जो है बहुत ज्यादा rank करेगा ठीक है और I hope कि ये video आपके लिए helpful रहा होगा इसमें मैंने आपको बताया कि do follow links या no follow links क्या होते हैं और उनके benefits क्या है कौन सा best है ठीक है तो I hope कि ये video आपके लिए helpful रहा होगा अगर ये video आपको पसंद आया तो इसे like करें शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को जूर सब्सक्राइब करें और comment box में comment ज़रूर करें हमें बताएं कि हमारा video को क्यासा लगा और अगर आपके आपके कोई suggestion है तो ज़र सब्सक्राइब वाइस वर्ट्रस गूरू